स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्विश्चिन वी इस कॉल फॉदर ऑफ केमिस्ट्री यानि रसाइन विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है ऑप्संस एन्टोनी लेवशियो आचार प्रफिल चंद्र जैकोब बर्जीलियस जॉसिप टिस्टले देखिए इसका करेक्ट आंसर है एन्टोनी लेवशियो इन्हें फादर आफ केमिस्ट्री कहा जाता है आचार प्रफिल चंद्र को फादर आफ केमिस्ट्री इन इंडिया कहा जाता है जैकोब बर्जीलियस काफी ग्रेट साइंटिस्ट थे जिन्होंने काफी जादा डिस्कवरीज करी है जैसे कैटलेस्ट कैटलेस्ट की खोज करी चौशे प्रिस्टले की बात करें इन्होंने आक्सीजन को डिस्कवर किया क्वेस्टन नमबर 3 वू रिद्रेजेंटेड एलिमेंट्स विद्श सिम्बल्स यानी तत्वों को हमारी आवर साणनी में 118 तत्व है एलिमेंट्स है और उन 118 एलिमेंट्स के सिम्बल्स है जैसे मान लिजीए हाइड्रोजन oxygen carbon इनके symbols हैं क्योंकि इनको full form में लिखना उतना उचित नहीं है इसलिए हम इनको symbols का इस्तमाल करते हैं लिखने के लिए जैसे for oxygen हम O use करते हैं for carbon हम C use करते हैं इस तरीके से तो किस ने symbols में elements को represent किया इसका correct answer है bergillius bergillius ने elements को symbols के साथ में represent करने के लिए एक बहुत ही simple system represent किया और उस system में उन्होंने तीन तरीके से elements को symbol के form में represent करने की बाग करी जैसे number one जैसे most cases में अगर कोई element है जैसे oxygen या फिर उसके अलावा carbon अगर कार्बन अगर कार्बन अगर कार्बन अगर कार्बन अगर कार्बन अगर कार्बन ये elements है तो most cases में उन्होंने बताया कि elements का जो first letter है उससे ही हम elements को represent कर सकते हैं जैसे oxygen को हम O से represent करते हैं carbon को हम C से represent करते हैं sulfur को हम S से represent करते हैं और ये symbols जो होंगे first letter के ये लिखे जाएंगे capital में second अगर मान लिजिए first letter already adopted है कहीं और इस case में क्या होगा initial letter को तथा उसके साथ में with its small letter हम लेंगे यहाँ उस case में होगा जब first letter को पहले से ही adopted किया जा चुका है ओके जैसे example देखते हैं मान लिजिए silicon अगर हम silicon में S ले लिया तो हम पहले से sulfur ले चुके हैं sulfur का symbol S होता है तो हम दुबारा से silicon का symbol अगर S लेंगे तो फिर यह काफी बड़ी समस्य हो जाएगी आव और साड़नी में इसको दूर करने के लिए हम क्या करेंगे हम silicon को S लेंगे प्लस हम I small लेंगे तो हम इस तरीके से represent करेंगे जैसे second example लेते हैं calcium calcium में अगर हम C ले लेंगे हमने देखा था कि carbon में हम C लेते हैं symbol के रूप में अगर हम calcium में भी C लेंगे symbol के रूप में तो फिर ये काफी बड़ी समस्य हो जाएगी इसलिए क्या करेंगे हम C लेंगे capital और A लेंगे small that is calcium तो ये था second अब बात करते हैं third की third case में क्या होता है the symbol for some metals were derived from their latin name यानि कुछ धातुओं के जो symbolic name है उनको हम derived करते है उनके latin name से जैसे for example silver silver एक धातु है metal है silver का latin name क्या होता है argentum और इसको हम क्या करते हैं argentum है तो हम इसको latin name यानि ag से denote करते हैं example no.2 जैसे mercury mercury का latin name क्या होता है hydrogium mercury को हम hydrogium क्याते हैं और इसको symbol हमने क्या लिया aurum इसलिए इसको हम au से denote करते हैं example अपा 5 जैसे iron इसका latin name क्या होता है ferum तो इसको हम denote करते हैं fe से जैसे copper copper को हम cupram इसको हम cu से denote करते हैं जैसे lead इसका latin name होता है plumbum क्या होता है plumbum इसलिए इसको हम pe be से denote करते हैं तो इस तरीके से हम metals को symbolize करते हैं और यह bergillius द्वारा बताया गया था I hope आपको अच्छा लगा होगा कि आप लोगोंने समझा जाना किस तरीके से bergillius ने periodic table में symbolize किया तो आप से अगर question पूछे elements with symbol तो इसका अंसर होगा bergillius और यह question पूछा भी गया है ntpc में ntpc में अगर आप questions उठा के देखेंगे तो यह पूछा गया है bergillius के बारे question number 4 a compound is compound means क्या होता है yogic compound means yogic होता है compound क्या है chemically combined in a fixed proportion chemically do not combine in a fixed proportion chemically combined in any proportion या in miss कोई नहीं देखें compound का मतलब क्या होता है सबसे पहले समझते हैं compound यानि yogic की परिभासा क्या होती है question number 5 a compound is always homogeneous chemically do not combined ये तो नहीं हो सकते है इसका आशर क्या होगा a compound is always homogeneous substance इसका मतलब क्या होता है देखें, homogeneous का मतलब होता है these are those substance which are completely mixed together ये ऐसे पदार्थ होते हैं जो आपस में पूर्ण रूप से मिले होते हैं, मिजडित होते हैं तो इसका आशर होगा a question number six components in compound जब दो या फिर दो से अधिक element मिलते हैं, आपस में chemical combine होते हैं fixed proportion में, तब बनता है compound और जब compound बनेगा, देखिए अगर कोई दो element है जैसे hydrogen है और oxygen है, ये दो element है इन दोनों element की, अपने खुद की property अलग होगी लेकिन जब ये combine करेंगे और combine करके compound बनाएंगे तो इनकी property क्या जो पहले थी, वही रहेगी या फिर बदल जाएगी यानि क्या property loose करेंगे या property को as it is रहने देंगे इसका मतलिब यह है कि when two elements original property या their own property वो अपनी original property को खो देते हैं तो correct answer क्या होगा do not retains their original property यानि अपनी मूल गुण को retain नहीं कर पाते हैं friends chemistry में अगर आपने periodic table नहीं बढ़ा है आपको इसमें से at least 30 elements के बारे में नहीं पता है आपको उसमें atomic number और उस element का atomic weight पता होना चाहिए जैसे आपसे अगर पूछे कि oxygen का atomic number किता होता है तो that is 8 आपसे पूछे कि oxygen का atomic weight किता होता है that is 16 तो आपको ये दो चीज़े पता होनी चाहिए at least 30 elements तक वो इसके बाद नहीं पूछता है लेकिन कुछ elements पूछ लेता है जैसे आपसे पूछेगा कि जो Hg है 12 है उसका atomic number कितना होता है तो उसका 80 होता है जैसे आपसे पूछ ले कि मेंडलीव के नाम पर मेंडलीवियम element बनाया गया था वो इसका atomic number कितना होगा तो वो 101 होगा तो कुछ questions आ सकते हैं आगे आने वाले वीडियोज में हम आवर्स आरने को study करेंगे तब हम जानेंगे इसमें कौन-कौन सी बारी किया है जो हमारे exams में आती रहती है खास कर यहां से questions railway के exams में काफी आते रहते हैं NTPC या फिर railway JEE में आते रहते हैं इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं हम केवल बात करेंगे hydrogen के बारे में carbon के बारे में और oxygen के बारे में क्योंकि हमने हमारे questions में केवल इन ही तीन elements को लिया है आपको जैसे मैंने कहा था आपको element के atomic number के बारे में और atomic weight के बारे में पता होना चाहिए यहां पर हम example लेंगे तीन का जैसे hydrogen का atomic number कितना होता है 1 होता है और इसका atomic weight कितना होता है 1.008 होता है लेकिन जब हम question solve करेंगे तब हम decimal में संख्या नहीं लेंगे क्योंकि फिर हमको समस्या का समना करना पड़ेगा calculation में इसलिए हम केवल 1 ले लेंगे जैसे carbon का atomic number 6 होता है और weight कितना होता है इसका weight 12.011 होता है लेकिन हम केवल 12 लेंगे जैसा oxygen का atomic number 8 होता है और इसका atomic weight कितना होता है 16 हम लेंगे यहां पर instead of 15.99 ताकि हम questions को easily solve कर पाएं तो हम देखते हैं कुछ questions जो based है हमारे आज के topic पर question number 7 calculate the molecular weight of H2O आप से H2O का molecular weight पूछा गया है देखिए H2O कैसे बनता है H2O hydrogen और oxygen elements के मिलने से बनता है तो सबसे पहले हमको hydrogen का atomic weight पता होना चाहिए and then oxygen का जैसा हमने देखा था last slide में hydrogen का atomic weight हम 1 लेंगे और oxygen का हम 16 लेंगे तो अगर आपको यह दो पता है तो फिर इस question का answer easily आ जाएगा जैसे समझते हैं H2O hydrogen के place पे हम 1 लेंगे into 2 plus oxygen कितना है 16 है तो यह कितना हुआ 2 plus 16 that is 18 तो इस question का जो current answer है वो 18 है इस तरीके से हम solve करेंगे ऐसे questions को question number 8 calculate the molecular weight of CO2 जैसा हमने देखा था carbon का कितना होता है 12 हम लेंगे और oxygen का कितना होता है 16 होता है पूछा आप से गया है CO2 C carbon जो की 12 है oxygen का होता है 16 यहाँ पे 2 है तो हम multiply करेंगे 16 को 2 से जो कितना होगा 32 होगा इसमें add कर देंगे हम कितना इसका अंसर आएगा 4 4 that is 44 तो CO2 का molecular weight कितना होता है 44 होता है question number 9 calculate the percentage composition of H2O यह थोड़ा different question है but we will solve it very simply हम इसको आसानी से solve कर लेंगे इसमें आप से percentage composition पूछा गया है H2O की H2O में hydrogen का कितना पसेंट है और oxygen का कितना पसेंट पार्ट है ऐसे question solve करने के लिए आपको सबसे पहले molecular weight जो compound आपको दिया गया है तू आपको atomic weight जो elements दिये गए है उनका atomic weight कितना है जैसे इस case में hydrogen plus oxygen दी गई है तो आपको इन दोनों का पता होना चाहिए जैसे हम जानते हैं H2O का अभी हमने देखा था molecular weight कितना होता है 18 होता है और atomic weight कितना होगा elements का इसका 2 होगा और इसका 16 होता है अब इसको हम solve करेंगे इस question को इसके लिए एक formula है formula क्या है percentage, composition Oczywiście Atomic Weight into number of that element upon on molecular weight of compound हमको इस फामोले को प्रयोग में लेके आना है ताकि हम question solve कर पाएं आजे देखते हैं इस फामोले को मैंने ऊपर लिख दिया है ताकि आप इसको देखते रहें स्टार्ट करते हैं जैसा हम जानते है हाइड्रोजन का atomic weight कितना होता है एक होता है अब यहां पर question में number of that element कितने है H2 है तो हम 2 से multiply करेंगे इसको नीचे दिया गया है आपको atomic weight of compound यानि इस पोरे compound का atomic weight कितना होगा तो वो होगा 18 अब यहां पर आपको multiply करना होगा 100 से यह मैंने आपको last जो formula बताया था नहीं बताया था तो यह आप याद रिखेगा आपको इसको 100 से multiply करना है into 100 200 upon 18 16 equal to 11.11 निकल के आया hydrogen का 11.11 percent oxygen का atomic weight कितना होता है 16 होता है number of element अकेला oxygen है atomic weight of compound 18 और into में 100 तो यह हो जाएगा 16 upon 18 तो इसकी value निकल करके आएगी 88.89 percent approximate value हैगी तो हमसे इस question में यही पूछा गया था calculate the percentage composition of H2O और ही case में हमने देखा था hydrogen का 11.11 निकल के आ रहा था इसमें 15 है नहीं हो सकता 13 नहीं हो सकता तो C वाला correct answer है और oxygen का 88.81 इसमें 88.89 तो यह correct risk answer होगा यह options में difference क्यों है because हमने approximate value को लिया है question number 10 और यह आज का last question है calculate the percentage composition of CO2 question number 10 time calculate the percentage composition of CO2 CO2 equal to 44 okay gram per mole और इसमें आपसे carbon का atomic weight कितना होगा 12 होगा और oxygen का atomic weight 16 होता है तो formula क्या था हमारा formula हमारा था atomic weight atomic weight of element तो सबसे पहले हम बात करेंगे carbon की 12 number of element कितने थे केबल carbon है upon में 44 into 100 तो यह हो जाएगा 1200 upon 44 और इसका तो यह निकल किया है 27.27% तो carbon का हमने कितना 27.27% निकल किया है अब हम इसी से केबल चेक कर लेते हैं कि इसका आंसर क्या होगा carbon का 29 दिया है गलत होगा carbon का 27 दिया है सही हो सकता है तो इसका आंसर सही होगा बीवाला यह सभी गलत होगे अब देखिए अगर आपको 27.27 मिलके carbon का और बचा क्या है बचा है केबल oxygen तो यह आवस्यक नहीं है कि आप इसका भी निकालें सेम तरीके से आप क्या करेंगे 100 में माइनस कर देंगे 27.27 और जो निकल के आयेगा 72.73 परसंटेज तो वह यह होगा So B is correct answer आपने सीखा आज के इस lecture में हमने 10 questions discuss किये अगर आपको वीडियोज पसंद आते हैं तो प्लीज सस्क्राइब आवर चैनल ताकि हम motivate हो करके और वीडियोज लाएंड हेर सारे और फेकल्टी इसको लेके आए Thank you very much Thank you Jaiyan